You're watching Today Express News.
दो हज़ार छह से गुमनामी के अंधेरे में गुम हुए अंतर्राष्ट्रीय नाहर सिंह क्रिकेट स्टेडियम के दिन अब फिरने वाले हैं। सी एम की घोषणा और कैबिनेट मंत्री विपुल गोयल के अथक प्रयासों से धूल फांक रहे इस क्रिकेट स्टेडियम की तस्वीर बदलने के लिए अब मंजूर की गई एक सौ पंद्रह करोड़ की राशि से स्टेडियम का विस्तार होगा, जिसकी नींव तीस दिसंबर को हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर रखेंगे। इस विस्तार में अंतर्राष्ट्रीय स्तर का स्टेडियम बनाते हुए पचास हजार दर्शकों के बैठने की व्यवस्था की जाएगी। इसके अलावा स्टेडियम में बॉक्स बनाए जाएंगे और एक क्लब का विस्तार भी किया जाएगा। यह स्टेडियम एक साल में नए रूप में बनकर तैयार हो जाएगा। कैबिनेट मंत्री विपुल गोयल ने कहा है कि इसके बाद इस स्टेडियम में आईपीएल के अलावा अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट मैचों का फिर से आयोजन हो पाएगा और विश्व पटल पर यह स्टेडियम फिर से लौट आएगा।
डेवलपमेंट होगी।
नाहर सिंह स्टेडियम जो सी एम साहब की पिछली बार की अनाउंसमेंट भी थी और एक faridabad के लिए बहुत बड़ा तोहफा, क्योंकि उसके अंदर इंटरनेशनल मैचेस दो हज़ार छह तक होते रहे। उसके बाद उस स्टेडियम के अंदर पाँच पाँच छः छः फुट ऊंची घास हो गई और उसमें कोई खेलने का प्रोविज़न नहीं रहा था। पीछे आज से तीन साल पहले हमने सेलिब्रिटी क्रिकेट मैच कराया और लोगों के साथ मिलकर कार सेवा और प्रशासन के कुछ लोगों को लेकर हमने उसकी सफाई की और उसे खेलने लायक बनाया। पिछले तीन साल से उसके अंदर प्रैक्टिस मैचेस और एसोसिएशन के मैचेस वगैरह वहाँ पर चल भी रहे हैं, लेकिन उसको नया रूप इंटरनेशनल मैच जिसमें हो सकें दोबारा faridabad के अंदर और हरियाणा के अंदर क्रिकेट का नया पहला स्टेडियम माननीय मुख्यमंत्री जी तीस तारीख को उसका विधिवत फाउंडेशन स्टोन रखेंगे। एक सौ पंद्रह करोड़ रुपए की लागत से पचास हजार लोग उसमें बैठ सकेंगे। उसके साथ कॉर्पोरेट उसके अंदर बॉक्सेस भी होंगे, उसके अंदर यूथ हॉस्टल भी होगा, उसके अंदर एक क्लब का भी प्रोविज़न होगा। एक इंटरनेशनल लेवल का जो स्टेडियम है एक साल के अंदर बनकर तैयार हो जाएगा। फिर दोबारा से faridabad के अंदर चाहे आईपीएल हो चाहे इंटरनेशनल मैचेस हो, उनका होना शुरू हो जाएगा।
सालों से ये स्टेडियम धूल चाट रहा था, आपने कितना अथक प्रयास करना पड़ा इसके लिए?
देखिए, कोई भी काम करने के लिए प्रयास तो करना पड़ता है, लेकिन ये बहुत बड़ा काम है। faridabad के लिए प्राइड की बात है, क्या हरियाणा के लिए भी प्राइड की बात है कि एक और इंटरनेशनल स्टेडियम जिसमें रेगुलर पहले भी मैच होते रहे, faridabad के अंदर दोबारा माननीय मनोहर लाल जी के आशीर्वाद से वो पुनर्जीवित होने का काम या उसे कहेंगे रिनोवेट करने का काम या रिफर्बिश होने का काम आने वाली तीस तारीख से शुरू हो जाएगा। और इसका वर्क अलॉटमेंट, टेंडर वगैरह सब कुछ सारी प्रक्रिया हो चुकी है। एक सौ पंद्रह करोड़ रुपए इस पर लगेंगे और faridabad फिर इस क्रिकेट स्टेडियम के माध्यम से विश्व की स्क्रीनों पर दिखना शुरू हो जाएगा।
गौरतलब है कि अंतर्राष्ट्रीय राजा नाहर सिंह क्रिकेट स्टेडियम में पहले अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट मैच हुआ करते थे। साल दो हज़ार छह में यहां आखिरी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट मैच खेला गया, लेकिन उसके बाद इस स्टेडियम में कोई अंतर्राष्ट्रीय स्तर का मैच नहीं हुआ और स्टेडियम गुमनामी के अंधेरे में डूब गया। दो हज़ार चौदह में विधायक बनने के बाद विपुल गोयल ने मुंबई हीरोज और भोजपुरी दबंग के बीच एक T twenty celebrity cricket match का आयोजन इस स्टेडियम में करवाया था, जिसमें मशहूर फिल्म स्टार्स ने हिस्सा लिया था। today expressnews के लिए अजय वर्मा की रिपोर्ट।